Hello students, uh, our today's teaching topic is to solve 10 questions, 10 most important MCQs question. ये क्वेश्चन नंबर पाँच है और जैसा कि आप सभी जानते हैं ये इंग्लिश का पेपर 2020 में टू पार्ट में डिवाइड हो गया। Part number a question number एक से पाँच तक रहेंगे और पार्ट नंबर इसके बाद पार्ट नंबर बी रहेगा। तो पार्ट नंबर ए का क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि दस क्वेश्चन MCQs के रहेंगे और इसमें से आठ आपको करना है। जिस जैसे कि आप देख रहे हैं क्वेश्चन लिखा हुआ है अटेम्प्ट एनी एट क्वेश्चंस, यानी सिर्फ आठ क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है और दस दिया रहेगा और ये MCQs बेस्ड रहेंगे, इसीलिए MCQs की प्रैक्टिस आपको कराई जा रही है। ये आपके flamingo के दोनों पार्ट प्रोस पोइट्री और विस्टस के पार्ट से क्वेश्चंस बन सकते हैं या बनाकर दिए जाएंगे। तो आइए समय को ना गवाते हुए सबसे पहले हम इन क्वेश्चंस के आंसर को जानने की पूरी कोशिश करेंगे विद डिटेल Explanations. ये वीडियो आपको बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर कुछ नया सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। आप देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, the writer tones down the philosophical load inherent in the rat trap with the inclusion of. तो अब ये क्लियर है कि the rat trap से लिया गया है। The rat trap chapter number four है, उसके MCQs हैं, यानी the rat trap का फिलोसफिकल बेस्ड है या इसकी थीम क्या है, इसकी सिनॉप्सिस क्या है ना, किस आधार पे रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन आप वीडियो को पास करके पहले खुद से टिक लगाइए, तो इससे आपको पता चल जाए कि आपकी तैयारी कितनी है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है क्वेश्चन नंबर फोर है। जो क्वेश्चन नंबर फोर है इसका आंसर ह्यूमर एंड wit, यानी the rat trap जो थीम सिनॉप्सिस और जो फिलोसफिकल लोड है, इनहेरेंट का मतलब होता है स्वाभाविक या जन्मजात या जिन्म, तो इसका जो स्वाभाविक इस चैप्टर का नेचर वो ह्यूमर है एंड wit है, यानी स्टोरी इस तरह रखी गई है जिसमें थोड़ा सा ह्यूमर रखा गया और बड़ी ही बुद्धिमानी के साथ स्टोरी को रखा गया जो एक बहुत अच्छा मैसेज देता है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। Our next question is question number B. Choose the statement that is not true with reference to Douglas. अब देखिए आपको जो क्वेश्चंस के ऑप्शन सही है वो तो तुरंत आप टिक लगा लेते हैं, लेकिन क्या सही नहीं है इस तरह भी क्वेश्चन देता है। यानी जब किसी चैप्टर की डीप नॉलेज होगी तभी आप ऐसे क्वेश्चन के आंसर सॉल्व कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शंस कौन सा सही ऑप्शंस है। अब Douglas का है तो जाहिर सी बात है ये आपके flamingo Book के जो है deep water chapter number third दिया गया है, क्योंकि उसी के राइटर राइटर विलियम Douglas हैं। तो इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो इन फोर स्टेटमेंट में से कौन सा है ये आपको बताना है। तो जो ऑप्शन नंबर फोर दिया हुआ है, Douglas decided to practice relentlessly to overcome his fear, अपने फियर को ओवरकम करने के लिए उन्होंने रिलेंटलेसली एफर्ट किया, ये एफर्ट सही नहीं है, तो इसको सही नहीं, यानी ऑप्शन नंबर फोर सही नहीं। बाकी तीनों ऑप्शन आप डिटेल पढ़ लेंगे ताकि आपको दोबारा ऐसे क्वेश्चन का आंसर जरूर, यानी इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आंसर नंबर फोर है। Answer number four, Douglas decided to practice relentlessly to overcome his fear, गलत ऑप्शन है क्योंकि नॉट ट्रू पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं, Spender's Spenser's use of imagery, Spenser ने इमेजरी यूज किया है, क्या इमेजरी यूज किया है? हिज आईज। अब स्पेंडर्स वर्ड आ गया, स्टीफन स्पेंडर्स एक पोएट है, तो ये पोयम की एक लाइन दी गई है, ये कौन सा पोयम है ये आपको बताना है। तो कौन सी पोयम है, ये हर क्वेश्चन से दो दो तीन तीन क्वेश्चंस बनते हैं और ये, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टीफन स्पेंडर्स आपके ट्वेल्थ flamingo Book की जो पोयम है वो पहली पोयम है, और नहीं फर्स्ट पोएम नहीं है, my mother at 66 first poem है। तो an elementary school classroom in a slum इसके राइट, इसके पोएट हैं ये। तो इसका ऑप्शन कौन सा है? देखिए इमेजरी क्या है, his eyes live in a dream, उसकी आँखें जो है स्वप्न में है, रहती है। Of squirrel game, squirrel game के एंट्री रूम, यानी रूम में एक जो स्क्वायरल का घर बना हुआ है उसके बाहर स्क्वायरल खेल रही है, तो ये उसके बारे अदर देन दिस, दूसरे किसी की कंपैरिजन में, यानी जो अंदर का एटमॉस्फेयर है उसके लिए प्लेजरेबल नहीं है, बाहर के एटमॉस्फेयर में स्क्वायरल को खोल खेलते हुए देखता है, तो ये बात रह गई, ये एक काल्पनिक बात है जो इमेजन से फुल ऑफ है। तो ये पोयम में डिस्क्राइब किया गया है, एक बच्चा classroom में बैठकर क्लास के बाहर ट्री स्क्वायरल्स को खेलते हुए देखता है, तो पोएट वही इमेजरी को एक्सप्लेन करता है। तो अब बात यह है कि ये क्या ब्रिंग्स आउट करता है, यानी कौन सा ऑप्शन इसमें सही है। तो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर जो सी है, सी का ऑप्शन सेकंड सही है, सेकंड जो है सही है। तो सेकंड क्या कह रहा है, सेकंड आपका ये कह रहा है, second the contrast between studying in the dreary classroom and playing outside freely, यही फीलिंग्स आती है। द कंट्रास्ट बिटवीन स्टडिंग, जो स्टडिंग के बीच जो कंट्रास्ट है, विरोधाभास है, इन द ड्रीरी classroom. अब देखिए ड्रीरी का क्या मतलब होता है, ड्रीरी का मतलब होता है निराशाजनक ना, जो संतोषजनक ना हो, जो नीरस हो, जो मंद हो, जो उदास है, ड्रीरी का यही मतलब, क्योंकि classroom यही है, पोएम में यही कहा गया, an elementary school classroom in a slum में बेसिक फैसिलिटीज तक उन्हें नहीं मिलती है, तो इसलिए वो बाहर की तरफ देखता है। आइए क्वेश्चन नंबर डी सॉल्व करते हैं। डी क्या कह रहा है? कीट्स सेलिब्रेट्स। अब जैसे ही कीट्स आया आपको ये तुरंत पता चल जाना है कि ये किस पोएम से है, कीट्स के आते ही। तो क्या कह रहे हैं, Keats celebrates trees as a boon in the poem a thing of beauty, यानी अ थिंग ऑफ ब्यूटी के पोएट है कीट्स। इस क्वेश्चन से दूसरा तरीके का पूछा जा सकता है। With reference to this statement which of the following option is not true, कौन सा सही नहीं है। यहीं पर सबसे ज़्यादा आप गलती कर जाते हैं क्या कि कौन सा इसमें सही वाला तो तुरंत आपको आ जाता है, लेकिन कौन सा सही नहीं ये तुरंत नहीं आ पाता। तो trees as a boon, trees को एक बून के रूप में, एक वरदान के रूप में ना, और एक ब्लेसिंग के रूप में माना गया। तो कौन सा सही नहीं है, है तो ऑप्शन बहुत आसान, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। Trees provide relief from heat, ये ऑप्शन सही नहीं है। क्यों ऑप्शन सही नहीं है? क्योंकि कह रहा है trees gives us sustenance, sustenance का मतलब भरण पोषण, ये सही बात है। और दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा है, trees help keep the earth clean, trees जो है हमें मदद करता है, अ, अर्थ को क्लीन करने में। Trees appear beautiful to the eye, हमारी आंखों के लिए, अ, ब्यूटीफुल है, ये सब सही है। लेकिन ट्रीज प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम, हमें गर्मी से, हीट से रिलीफ देता है ट्रीज, ये बात सही नहीं है। हालांकि आंशिक रूप से सत्य कह सकते हैं आप इसे, लेकिन हम आंशिक रूप से ही सत्य कह सकते हैं ना। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि इतने ट्रीज है फिर भी सदियों से गर्मी हम झेल रहे हैं, तो सिर्फ ट्रीज़ की वजह से गर्मी कम होगी ऐसा नहीं है। जो वार्म सीजन है वो तो रहेगा ही, चाहे जितनी ट्रीज हो। हाँ, कुछ फर्क अवश्य पड़ता है। आइए we will discuss our next question. The next question is question number E. मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को बहुत डिटेल समझ में आ रहा होगा। तो concluding his last lesson by writing Vive la France. अब लास्ट लेसन हमारा पहला लेसन है flamingo Book का, प्रोज का। On the black board shows that M Hamel ना, अब वाई, वाइवे ला फ्रांस लिखा हुआ है ब्लैक बोर्ड पर, तो ये क्या प्रदर्शित करता है कि हैमल क्या है, क्या प्रदर्शित करता है? तो इस क्वेश्चन नंबर ई का जो ऑप्शन फर्स्ट सही है, was overwhelmed with emotion. Overwhelmed एक शर्मिंदगी महसूस करना फीलिंग के साथ, क्यों? क्योंकि उनका लास्ट दिन है और जो है, अ, क्या कहते हैं आप, लास्ट टाइम है, ला इसके बाद वो किसी प्रकार की टीचिंग यहाँ नहीं कर पाए। तो ओवरवेल्म्ड विद इमोशंस, अपने इमोशंस के साथ वो ओवर, ओवरवेल्म्ड हैं। यानी इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर ई का ऑप्शन जो है आपका फर्स्ट सही है।
फर्स्ट ऑप्शन सही है, बाकी आप खुद से रीड कर लीजिएगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी होगी। Next question, question number F, Rajkumar Shukla. अब राजकुमार शुक्ला है तो आपको तुरंत गेस हो जाना चाहिए कि ये इंडिगो चैप्टर से है ना, आ, flamingo Book प्रोस का इंडिगो चैप्टर से है, क्योंकि Rajkumar Shukla second most important character रहता है, गांधी जी को आप फर्स्ट मान सकते हैं। तो राजकुमार शुक्ला's एफर्ट्स, उनका जो प्रयास है, रिजल्टेड रिजल्ट देता है इन गांधी जी फाइट। गांधी जी जो फाइट करते फॉर द फार्मर्स काज, फार्मर के कारणों, फार्मर के काज के लिए जो गांधी जी फाइट करती है, राजकुमार शुक्ला का रिजल्ट है, उनका प्रयास है, उनका एफर्ट है। किस तरह का प्रयास है? Enterprising and persistent. अब enterprising का मतलब होता है बहुत ही उत्साही थे, और परसिस्टेंट, परसिस्टेंट का मतलब वो लगातार प्रयास कर रहे थे, तब जाके उनको सफलता मिली। यानी क्वेश्चन नंबर एफ का जो ऑप्शन आपका थर्ड है वो सही है, enterprising and persistent. Now we will discuss question number G. It is clear that the speaker in Aunt Jennifer's Tiger, ये क्लियर साफ स्पष्ट है कि जो स्पीकर है आंट जेनिफर टाइगर्स का, उसका एटीट्यूड क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन भी इतना आसान है। क्या आपको मालूम है? अगर आपको मालूम है तो आप जो है इसका आंसर बताइए, कमेंट करके मुझे आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या है। तो attitude of the speaker of Aunt Jennifer's Tiger is sympathy, बड़ी ही सहानुभूति के साथ वो स्पीकर एक्सप्लेन करता है। Uh, now we will discuss next question, and our next question is keeping quiet. Keeping quiet uses fisherman to symbolize mans. जो कीपिंग क्वाइट पोयम है वो जो है फिशरमैन, uh, टू सिंबलाइज मेंस क्या सिंबलाइज करता है? यही सिंबलाइज करता है। कीपिंग क्वाइट में यही बताया कि सब लोग शांत रहें ताकि जो नेचर का हम लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं उसका डिस्टर्बेंस थोड़ा कम हो जाए। तो ये मैच करता है। किसी भी चैप्टर, किसी भी पोएम की थीम पता है आपको, स्टोरी डिटेल पता है, तो हर क्वेश्चन के आंसर आपको आ सकते हैं। इनमें से किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आप उस चैप्टर को डिटेल नहीं पढ़े हैं। सो प्लीज़ आप उस चैप्टर को डिटेल पढ़ें ताकि हर क्वेश्चन का आंसर आप सॉल्व कर सकें। ये नेक्स्ट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Limitless exploitations of natural resources, the limitless exploitations of natural resources हो ये ऑप्शन, यानी एच का option third is correct here. Now we will discuss our question number next. Last to second question, Saheb's discarded, what is the meaning of discarded? फेंका हुआ। And worn out tennis shoes are, क्या इंडिकेट करता है ये लाइन, जरा बताएंगे हमें कि ये क्या इंडिकेट करता है। तो ये लाइन जो हमें इंडिकेट करती है क्वेश्चन नंबर आई का first, a dream come true, एक स्वप्न जो सच हुआ, अ ड्रीम कम ट्रू। तो इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड सही है।
Option a dream come true. J number, in the poem My Mother at 66, all that the poet did was, uh, did was smile and smile, her smile is. अब देखिए तीन बार स्माइल है, एक स्माइल का मतलब एंजाइटी, एक स्माइल का मतलब हाइड हर ओन स्माइल, एक स्माइल का मतलब फेयरवेल, इस तरह करके दूसरे क्वेश्चंस में बताया जाता है, यानी इस तरह का भी क्वेश्चंस बन सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या, हर स्माइल इज, उसकी स्माइल क्या, put on to cheer her mother. अब ये ऑप्शन जो दिया है, ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर जे का जो ऑप्शन नंबर 4 दिया है, इसका मतलब इसे दूसरे तरीके से बोला है, हर स्माइल को कह, अ, दूसरी तरीके से क्या पूछ सकता है, कुछ इस तरह पूछ सकता है, her smile is indicate farewell और her smile is indicate put on to cheer her mother, यानी इसका क्वेश्चन जो है 4 सही है, ऑप्शन 4 सही है, जे का ऑप्शन 4 सही है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर समझ में आया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। We will discuss on next time next way so that you able to understand. Thank you so much.